हेलो फ्रेंद्स वेलकम टू अगेन ओल इंडिया मेडिसिन में आज हम जानेंगे फिर एक नई मेडिसिन के बारे में तो चलिए शुरू करते हैं अज हम जानेंगे केटो फ्लाइ शैंपू के बारे में कीटो कोन अजॉल अंटी डैंडरफ शैंपू डैंडरफ फ्री हेर विदाउट ड्राइनस विवरंड केटो फ्लाइ शैंपू फफुंदिय संक्रमन त्वचा का यीस्ट संक्रमन त्वचा की यीस्ट संक्रमन और अन्यस्थितियों के उपचार के लिए निर्देशित किया जाता है केटो फ्लाइ शैंपू निमनलिखित सक्रिय सामग्रिया शामिल करता है कीटो कोन अजॉल टॉपिकल ये शैंपू के रूप में उपलब्ध है केटो फ्ली शैंपू फफून को शिका जिली के निर्मान में हस्तक शिप और कमजोर करके काम करता है ओवव्यू केटो फ्लाइ शैंपू का प्रयोग निमनलिखित बीमारियों स्थितियों और लक्षनों के उपचार नियंत्रन रोग थाम और सुधार के लिए किया जाता है जैसे फफुन्दिय संक्रमन, त्वचा का यीस्ट संक्रमन, रूसी, कैंडिडल संक्रमन, वैली फीवर, हिस्टो प्लाज्मोसिस, पैराकॉकसीडियो आइडो माइकोसिस, ब्लास्टो माइकोसिस, दाग्ग सीबम्योक, त्वचा शोत, कुशिंट सिंड्रोम, दाद का एक प्रकार, एथलीट फुट, टीनेया वेरसिल, बेली बटन संक्रमन, खुजली वाली खोपड़ी, दुश प्रभाव, साइड एफेक्ट्स, ये दुश प्रभाव संभव हैं लेकिन हमेशा नहीं होते हैं, कुछ दुश प्रभाव दुरलब, लेकिन गंभीर हो सकते हैं, यदि आपको निम्नलिखित में से किसी भी दुश प्रभाव का पता चलता है और यदि ये समाप्त नहीं होते हैं तो अपने चिकित्सक से परामर्ष लें, जैसे त्वचा की खुजली, त्वचा की जलन का एहसास होना, शुश्कता, कूपशोत, त्वचा के लाल चकते, उल्टी, मतली, आसों में व्रिद्धी, सिर्दर्द, सुजन, त्वचा पर ला ततस्राव, चक्कराना, चुभन, जुन-जुनी, सावधानिया प्रिकॉश्चन्स, शराब की खपत को सीमित करें, हिस, दवा को मुह से ना ले, इस दवा को खुले घाव, सूखी, या जलन वाली त्वचा पर इस्तिमाल करने से पहले अपने चिकित्सक से परामर्ष करें, चिकित्सक के निर्देश के बिना इलाज क्षेत्र में अन्योत पादों का इस्तिमाल ना करें, अत्यधिक मात्रा में इस्तिमाल करने से पाई लीग हो, सकता है, पाई लीग रोकने के लिए एक पतली परत या कम मात्रा में दवा का उप्योग करें, इस दवा को आंख, मुह या नाक में ना घुसने दें, केटो फ्लाई शैंपू का इस्तेमाल कब ना करें, यदि आपको निमनलिखित समस्याएं हैं तो केटो फ्लाई शैंपू नहीं लिया जाना चाहिए, जैसे अतिसम वेदन शीलता, वही कीमत की बात करें तो सो एम, एल शैंपू मात एक सो साथ र कित सक्के निर्देशों के अनुसार दवा का सेवन करें, या उत्पाद पर प्रिंट किये गए निर्देशों का पालन करें, शैंपू को लगा के दो मिनित तक मसाज करें फिर साफ पानी से धोले, शैंपू को सप्ताह में दो बार उप्योग करें